सब्सक्राइब करें नौलेच स्वेट्स क्लासेज की यूट्यूब चैनल को फॉर मॉर अपडेट्स एंड प्रस दीबेल आइकन दोस्तों आज हम इस वीडियो में जो प्राण विद्या के दहत हम मुलाधार चकर मुलाधार चकर का जो इसके बारे में हम जानेंगे कि यह क्या है और कहां पर यह होता है पहले बादाती है मुलाधार चकर यह मानों के जो गुदा मूल के ओपर और उपस्त से नीचे विदा मुल अर्थात मर्दवार के उपर और उपस्त यानि जो मुत्रमार्ग से ये नीचे होता है इसकी बीच में होता है तो इनके बीच से ही यानि मुलाधार चक्र से ही जो शुमना, अर्थात, सरस्वती, वैजो, इडा, गंगा ये दोनों नाडियां निकलती है जो कि हमारे सहस्तरार चक्र जो कि हमारे मस्तिक्ष में होता है वहां तक ये इस उटजा को लेकर जाती है जो कि हम समाधी के अवस्ता हम जानते है कि योग में होती है सबसे अंत में जो अवस्ता होती है योग में वो एतित सामादिकी तो उसमें ये सारा जो चकरों का प्रवा होता है शकती का, वो अंद तक यहीं लेकर जाती है सहस्तरार चकर तक और यहीं चकर, जो कुंडलेनी जागरन है उसका मुक्हे आधार होता है कुंडलेनी शक्ति यदि मनुश्य को पानी है अपने जीवन में तो वो मुलाधार चक्र को उसमें ध्यान करे तब ही उसको वह प्राप्त कर सकता है इसलिए इसे मुलाधार चक्र भी गयते हैं और इस चक्र में ध्यान करने से क्या लाब है कि मुलाधार चक्र में ध्यान करने से जो आरोगता मिलती है जो मनुशिय अर्दरेटा बनता है मनुशिय और दिजवि उसके शरीर पर उसके जो मुख मंदल कर तेज रहता है और मुख जिसमें समाधी तक जो अंतिम वस्ते हैं वहां तक यह चकर हमको ले कर जाता है परसाधी जो मलमूतर समधी जो भी तंतर है उनसे सम्म्मधित जो भी रोग हैं जो भी व्यादी हैं उनकी भी समपती होती है इस चक्र में ध्यान करने से और जैसा हम बता दें आपको यह मुलाधार चक्र इसका जो तत्तौ है व कैसुर्थव है प्रित्वी और यह जो वायू है इसमें होती अपान वायू से संबंदित है ये मुलाधार चकर और ये अन्न मैकोस से संबंदित है मुलाधार चकर तो इस परकार से ये मुलाधार चकर के बारे में जो भी मैं जानकरी थी जो भी हमने अमारे पास थी जानकर हमने आपको बड़त करवाई आशा है कि आपको मुलधार चकर की इन शक्तियों के बारे में जानकर वश्य ही अच्छा लगा होगा आज की इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद